प्रिय बंधुओं, आप लोगों को मैं बता दूं कि 148 साल बाद यह एक ऐसा संजोग आया है कि एक ही दिन सूर्य ग्रहण, शनि जयंती और वट सावित्री पूजा होगा। हिंदी मास के अमावस्या तिथि दिन गुरुवार को यह मनाया जाएगा। तो साथियों, आपको मैं बता दूं कि सूर्य ग्रहण भारतवर्ष में दृश्य नहीं होगा और जहां दृश्य नहीं होगा वहां पर सूतक काल का कोई महत्व नहीं है। यदि आपको कोई ऐसा बताता है तो वह गलत है, क्योंकि यह भारत में दृश्य नहीं है। सभी पूजा पाठ कर सकते हैं। और दूसरी बात है कि सूर्य और शनि पिता और पुत्र हैं। सूर्य पिता हैं और उनके पुत्र शनि हैं, लेकिन दोनों में बनती नहीं है। तो आप शनि जयंती के अवसर पर यदि आपके गांव, शहर, जहां भी आप निवास करते हो, यदि वहां पर भगवान शनि का मंदिर हो तो वहां पर सरसों का तेल शनि भगवान के ऊपर चढ़ाएं। यदि मंदिर नहीं है तो पीपल के पेड़ के नीचे आप जो है सरसों का तेल का दीप दान दे। वो भी नहीं कर सकते हैं तो आप सब शनिश्चराय नमः का जाप करें तो बहुत अति उत्तम होगा। तो प्रिय साथियों, अब मैं आगे आप लोगों को वट सावित्री के बारे में बताता हूँ संक्षेप में। वट सावित्री पूजा क्यों मनाई जाती है? क्योंकि सावित्री ने अपने पति सत्यवान का प्राण यमराज से छीन कर करके ले आई थी, इसलिए सुहागिन महिलाएं उस दिन वट वृक्ष का 108 परिक्रमा करती हैं और उसमें 108 बार धागा लपेटती हैं। तो प्रिय बंधुओं, या आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। तो अब मुझे आप लोगों को वह बताने की ज़रूरत नहीं है। अब मैं आपसे आज्ञा लेता हूँ। नमस्कार।